मित्रो जैसा हमको मालूम है के केंदर सरकार में मोदी जी की सरकार ये उसकी दूसरी टर्म उसका एक साल ये दो दिन पहले तीस तारिक को पूर्ण हुआ और इस NDA2 के पहले साल में मैं समझता हम बहुत ही उलिखनिय काम मोदी जी की सरकार ने किये और कुछ काम तो ऐसे हैं जो वास्त में कि इत्यास बन गया है वर्षों से जो अटके हुए काम थे जो जनता की प्रबल इच्छा थी नहीं हो पा रहे थे मोदी जी की सरकार ने और इस प्रकार से वो किये कि जिसके बारे में कुछ सोच भी नहीं सकता बिना किसी व्यवधान के जो काम हुए उसमें अगर सबसे पहला महत्पुन काम में गिरता हूँ तो वो है धारा 370 अनुचे 370 को जिस प्रकार से उसका प्रभाव कम किया जो इस देश की जनता की जब से देश आदाद हुआ समिधान बना तब से ही माग थी कि इस धारा 370 के अनुचेद के प्रभाव को स्माप किया जाए क्योंकि एक राष्ट की कलपना जुकी गई थी जहां एक विधान हो एक निशान हो और एक ही प्रधान हो कश्मीर में अभी तक भी दो निशान और दो विधान ये चलते थे डॉक्टर शामपशाद मुकरजी के बलिदान के कारण से दो प्रधान के जगा एक प्रधान तो हो गया था लेकिन अभी भी बाकी दो चीज़ें शेश थी अब कश्मीर जो है जमू और कश्मीर भारत वर्ष का एक अभिन अंग बन करके और आया है उगरा है देश की एक ताखंडता इसे मजबूत हुई है तो बहुत एक उलेखनी ये काम ये पिछले एक वर्ष में हुआ और इसी में अगर दूसरा विशे में जोड़ता हूँ तो है नागरिक संशोधन जो कानूर बना जिसको हमने C.A.A. कहा जिससे जो तीन देश है पाकिस्तान, बंगला देश और अफगानिस्तान वहां से वर्षों से जो नागरिक उत्पीडित होकर के भारत वर्ष में आये थे उनको नागरिकता नेम विल रहे थी, उनके नागरिकता का रास्ता खुला ये भी मैं समझता हूँ अपने देश और इस रीजन के अंदर जो एक लोगों के मन में एक शंशय था और दूसरे प्रदेशों में, दूसरे देशों में रादर जो उत्पीडन एक प्रकार से सेन कर रहे थे उन सब लोगों को किस प्रकार से नागरिकता भारत की मिले, उसका रास्ता साफ हुआ तीसरा बड़ा काम राम जन भुवी पर ववे राम मंदिर का निर्बान ये भी कोई सोच नहीं सकता था कि इतनी आसानी से इस काम को आपसी समझ के साथ बैठ करके और सुप्रीम कोट के निर्णे के माध्यम से ये भी संपन होगा बहुत सुझबुच के साथ इस काम को भी यानि एक टेक्टिकल देकर के और इस मांग को भी जनता की जो वर्शों परानी मांग थी दो सेकड़ों वर्शों परानी मांग कह सकते हैं इस देश की धी उसको भी पुरा कराया है इसी परकार तीन तलाक ये जो कानून है मुसलिम मेलाओं के उत्थान के नाते से जो एक उत्पिड़न मुसलिम मेलाओं का ऐसा माना जाता है उनको उसमें से बाहर निकाला ये भी इस पिछले एक वर्ष की देन है करतारपुर साब का जो गलियारा है क्योंकि हमारे सिख बंदूओं के नाते से बहुत बड़ी मानेता वहाँ जो गुनानक देव जी का जो एक स्थान है उसके पती जो बनी है और सारे देश के लोगों की आस्ता है तो उस स्थान पर लोगों का आना जाना उस गल्यारे के मात्यम से आसान हो सके इसका भी एक रास्ता करतारपूर गल्यारे के नाते से ये ब ये एक होना चाहिए तो एक combined एक system बना करके chief of defense staff की जो एक रचना बनाई गई एक प्रावधन किया गया ये भी एक हमारे रक्षा के नाते से एक बहुत बड़ा कदम जो इस पिछले साल में लिया गया है पित्रो काम गिराने के लिए बहुत हैं लेकिन कुल मिला करके पिछला एक वर्ष इन सबातों के लिए गिरा जाएगा कि इस देश ने दुनिया में अपना एक ऐसा नाम बनाया है एक ताकत के रूप में उभर करके आ रहे हैं वो चाहे सामरिक ताकत हो चाहे वो आर्थिक ता इस देश को आगे बढ़ाने के लिए दुनिया के साथ अपने समंध अच्छे बनाने के लिए इन्वस्टर को यहां लाने के लिए यहां की जनता को किस परकार से आगे पाइडिस्पेट करा आ。 हर वर्क के साथ उन्होंने संब्द बनाये और संब्द बना करके जनता के लिए भी बहुत सी योजना है वो लागू की चाहे वो शारिव की दिश्टी से चिकसार दिश्टी से शिक्षा की दिश्टी से किसान की दिश्टी से वेफसाय की दिश्टी से हर परकार के एक शेतर मे उन्होंने बहुत सरानी एक काम किये अगर मैं चिकत्सा के नाते से कोई एक विशे गिनाना चाहूँ तो आयुश्मान भारत जैसी स्कीम ये भी उन्होंने गुशना की जिसके अंतरगत कहा जा सकता कि कोई भी गरीब परिवार उसको पांच लाख रुपे तक की मर गया या उसका घर के परिवार के स्थिक खराब हो गई इसमें से उपर उठाया देशवर में एक क्रोड लोगों ने इसका लाख उठाया है अगर मैं हरियाना की बात करता हूँ तो एक लाख दस जार लोगों ने इसका लाग उठाया है अभी तक हरियाना में और हरियाना में तो हम इससे आगे बढ़कर के भी क्योंकि जिनके नाम SCC डाटा में नहीं है SCC डाटा 2011 में त्यार हुआ था बहुत परिवारों का नाम उसमें नहीं है हमने एक प्रावधान बनाया है उसको जदी लाग उपलागू कर देंगे कि जिन परिवारों की 1,80,000 रुपे से कम इनकम है वारशिक ऐसे परिवार भी इसमें शामिल किये जाएंगे चाये वो SCC डाटा में हैं अथवा नहीं है इन सब का खर्च केंदर सरकार की बजा है हरियना सरकार खुद वहन करेगी तो बहुत पड़ी मात्रा में ये नाम भी जुड़ने वाले हैं उसकी प्रोसेस चल रही है वो सब परिवार पचान पत्र के नाते से जो कारकम चल रहा है बहुत जल्दी उसका पूर्ण होते ही उसका वेधिवत ब्रारंब कर दिया जाएगा अर्यना में तो हमने और भी कुछ चीजें लागो किया है उसमें महत्मुण चीज ऐसे रोगी जो किंड़ी के यानि पेशन्ट हैं डायलसिजन का होता है अथवा कैंसर के रोगी है ऐसे सब लोगों को भी आर्थिक आउशकता बहुत होती है उनको भी हमने जो पेंशन बाइस सो पचास रुपे की मासिक है ऐसे सब लोगों के लिए बाइस सो पचास रुपे मासिक पेंशन HIV हो अत्वा किंड़नी का डायलसिस का मरीज हो या फिर कैंसर का मरीज हो ऐसे सब लोगों को साड़े बाइस सो रुपेव मासिक पेंशन ये भी हमने लागू की है मित्रो देश प्रकती के रास्ते पर आगे बढ़ रहा है इसमें खास करके इन्वेस्टर्स या जो एंट्रपरिनोर्स भारत में काम करना चाहते हैं उनके लिए Ease of Doing Business का पैमाना ये बहुत महत्व रखता है भारतवश ने इतना एक काम करके भार प्रदेश का इसमें योगदान है उन योगदान को आगे बढ़ाते हुए Ease of Doing Business जो World Bank का एक पैमाना है उसके ओपर जो हमारा 142 वा नंबर था 360 वे नंबर पर हम आ गए हैं पर हमारा जो टार्गेट है अगला वो पचास्वे स्थान का है अगर पचास्वे स्थान पर हम देश दुनिया भर में आते हैं तो निश्यू से भारत वर्ष जो है वो एक डेस्टिनेशन प्रेफर्ड डेस्टिनेशन करके और उबरेगा और इसमें हरियाना का अपना एक योगदान है हरियाना 2014 में जिसका रैंकिंग अपने देश के परांतों में 14 स्थान पर था हमने अपने आग काफी सुधार किये और सुधारों के बाद हमारी जो रैंकिंग है वो 2018 के अंदर थर्ड रैंकिंग आ गई थी और मैं समझता हूँ अगली बाद जब भी इसका कोई रिव्यू होगा तो उसके अंदर हम और अच्छा स्थान बनाएंगे लेकर अभी करोना के कारण से अगला जो रिव्यू इस समय होना था वो कुछ दिन के लिए रुका है और कोरोना के समाप्ति के बाद नेक्स रिव्यू में हम और इसमें बहतर अपना स्थान बनाएंगे ऐसा मुझे लगता है पदार मंत्री जिने गरीबों के लिए किसानों के लिए छोटे वापारियों के लिए और जो हमारा श्रम योगी है उनके लिए ये भी बहुत धान रखा है कैसे गरीब परिवारों को वार्शक साहता ये पहुंचनी चाहिए और इसमें भी जो 60 वर्ष की आयू का विक्ति हो जाता है उसको कैसे पैंशन के दारे में लाया जाए तो किसान की मांधन योजना पधार मंत्री श्रमियोगी मांधन योजना पधार मंत्री लगूवयपारी मांधन योजना ये सब योजना ये लागू की और इसमें 18 वर्ष से लेके 40 वर्ष तक के लोग अपनी और से भी कुछ प्रीमियम यदि अदा करते हैं प्रीमियम उतना ही के अंदर सरकार भी देगी तो इनको 3,000 पे पेंशन मिलेगी हमें जब धहर में आया कि ऐसे लोग अपनी पास से प्रीमियम देने में असमर्थ होंगे अथवा संकोच करेंगे अथवा नहीं देने की आदल सब भी हस नहीं रहता पेरलल हमने एक और स्कीम चलाई और वो है मुख्यमंत्री प्रीवार समृत्धी योजना जिसके अंतरगत ये तैक कि आ गया कि ऐसे सब प्रकार के प्रीमियम चाहे वो pension के हैं अत्वा कोई bimah कराना ये वीमे के हैं क्योंकि श्रक्षा bimah योजना जीवन जोती बीमा योजना इनके premium 12 रुपए और 330 रुपए ये भी कोई देने के लिए तियार होता नहीं है जिन परिवारों के आये एक लाख सहीजार पैसे कम है ऐसे सब परिवारों को 6,000 पैसाल का दे करके ऐसे प्रीमियम उसमें से बराए जाए ताकि उसकी भविश्य उसका सुरक्षित हो जाए तो ये योजिना हमने भी लागू कर दी है लगबद शाड़े छे लाफ लोगों को मुख्य मंत्री प्रिवार्समर्टी योजिना का लाव ये मिल गया है तो ये इस योजिना कोमने आगे बढ़ा है प्रदान मंत्री किसान समान निदी 6,000 प्या वार्षिक ये काम भी इस देश में पहली बार हुआ है कि हर किसान के खाते में हर 4 मेने के बाद 2,000 प्या जाएगा और ये पिछले वर्षबर में लगातार चला है इस बार के किस्ट भी पहुँच गई है किसान अपने खर्चों को किस प्रकार से उसमें मेटाउट कर सकता है सारे खर्चे न भी मेटाउट हों कि तो कम से कम 6,000 पे का सयोग साल का उसको होता है तो बहुत बड़ा काम जो है किसान का वो आगे बढ़ जाता है इस परकार की विश्था ये भी प्रधान मंत्री जी ने की है उसमें हरिणा ने जो योगदान किया है वो मैंने आपको बताया है पदानमंत्री जी ने caring for poor जो भी कोरोना के दिनों में कुछ बाते मैंने कोरोना से पूर की बताई हैं पिछले वर्ष की लेकिन पिछले धाई मैने से हम कोरोना के पीड में निकल रहे हैं तो कोरोना के अंतरगत जो उन्होंने गोशनाए की इस देश को आतम निर्फर बनाने के लिए हर व्यक्ति का यूगदान हो उस नाते से 20 लाख क्रोड रुपए की जो गोशना एक एक पैकेज दिया गया उसके अंतरगत बड़ा जो एक लाब दिया गया MSME को उस MSME में 3.5 लाख क्रोड रुपए का एक पैकेज केवल MSME के लिए गुशित किया हमने हरियाना में भी इसकी यूजना बनाई है कि केंदर का जो लाब मिलेगा वा तो मिलेगा ही साथ में हरियाना की ओर से भी हम उसमें कुछ लाब जोड़ सकते हैं तो जैसे शिशू लोन है MSME के लिए पचास जार पे का लोन इस लोन में जो ब्याज entrepreneur को देना पड़ता है उस ब्याज में हमने भी अपनी होर से उसमें योगदान करने का युट्य किया है ऐसे ही ये शिशू लोन पांच लाख लोगों को हम लोग दिलवाएंगे इस काम ने बैंकों से बात करके प्रावदान किया है जो street vendor है जो unorganized labor है ready-fady वाला है ऐसे लोगों को भी DRI के अंतरगर 15,000 पे का लोन छोटी पुझी लगा करके अगर छोटा दंदा कर सकता है वो तो 15,000 पे का लोन उनको भी हम दिलवाएंगे इसके लिए बैंक से बात हो गई है 3,000,000 लोगों को ये लाब देने का मारा target है इसका interest 4% उनको देना पड़ता है वारशिक लेकन हमने तैकिया कि 2% का interest ये हरिणा सरकार देगी ताकि सिरफ 2% के interest पर ये 3,000,000 लोगों को छोटी पुझी इनको मिल सके इसके लिए हमने किया है किसानों के लिए बहुत सी होजनाय बनाई गई है पशुपालन भाग के लिए बनाई गई मतस्य पालन के लिए बनाई गई है Integrate farming ये परकार से जो छोटा किसान है उसको कैसे खेती एत्र अलग से कोई काम करने के बाद किस प्रकास से अपना जीवनी अपन करने के लिला कमा सकता है, पैसा लगा सकता है इसलिए बहुत बड़े-बड़े बजट उस 20 लाख क्रोड रुपे के पैकेज में वो अनौस किये गए है पशुधन क्रेडिट कार्ड ये पहली बार इस देश में हो रहा है कि किसान क्रेडिट कार्ड तो हमने पहले बनाए अभी हर किसान जो पशुधन साथ में रखता है उसका पशुधन क्रेडिट कार्ड बनाया जाएगा उसकी लिमिट भी बनाई जाएगी ताके उस लिमिट के अनुसार बैंक सिभा ड्वास ले सके और अपने परशू के माध्यम से परशू धन के पालन के माध्यम से अपना जोजन या विस्तार, ये भी क्या जा रहा है, देशवर में हजारों यानि जो एक प्रणूस की घुशन बना करके और उसकी विक्री उठीक डंग से कर पायेगा ताकि यह सारी चीज़ें आगे बढ़ने के बाद किसान को एक freedom होगी अपने उत्पाद को बेचने की एक और्बनाइज तरीके से आगे बढ़ने की और किसान के लिए और बहुत से काम किये हैं जैसे कल ही हमने ध्यान क के बाद और आज किसान की आमदन जो है 2,500 प्या एकड ऐसे सारे जो MSP के रिवाइज रेट्स हैं उसमें बढ़ी है किसानों के लिए एक लाग क्रोड रुपे का एक पैकेज किया गया है इन्फास्रक्चर के नाते तो यह जो इन्फास्रक्चर का पैकेज है उस इन्फास्रक्चर के पैकेज में भी उन लोगों को अलग-लग से सुईधाएं मार्केटिंग की सुईधा कैसे बढ़ सकती है उसके लिए उनको आवशक्ता जो होगी उसके लिए काम किया जाएगा इसी प्रकार ड्रायर्स मंडियों के अंदर के प्रकार से लगाया जाएं यह उसके अंदर बनाया जाएगा ताकि उसको स्विधा हो सके मित्रो इसी प्रकार गरीब लोगों के लिए गरीब कल्यान इस नाते से जो योजनाई बनाई हैं उसमें मन्रेगा इसका भी उल्लेग ज़रूर करना चाहूंगा कि मन्रेगा का जो वेजिज है गो बढ़ा करके और इस समय हरियाना का अगर मैं आकड़ा बताता हूं तो 309 रुप्या प्रति दिन जो डेली वेजिज उनको मिलेगा और हरियाना जो है हाईएस्ट वेजिज के नाते से देशवर में यह होगा जन्दन खाता 20 क्रोड मैलाओं को 500 रुप्या प्रतिम आज 3 मेने के लिए उनके बैंक खातों में पैसे डाले जाएंगे और कुछ और कमजोर वर्ग हैं जिनको एकमुष्थ 1000 रुप्या ये भी लंसम रूप में उसमें डाला जाएगा हम लोगोंने करोना के इस समय में बहुत से काम किये हैं तो करोना के समय के जो काम हैं देश भर में तो सब काम होई रहे हैं हरियाना में जैसे हम देखते हैं हरियाना में करोना की लड़ाई बहुत बढ़िया डंग से हमने लड़ी है और जहां तक आसपास के प्रांतों में तुलना करने की बात है तो मैं समझता हूँ कि दिल्ली, राजिस्तान, पंजाब, उत्तरुकदेश इन सब प्रांतों से घेरावा हरियाना उसमें हरियाना के स्थिती सब प्रांतों में बेतर है और एक टीम के रूपे हम लोग ने काम किया हर दिन जो भी आउशकता रही उसके साब से प्रॉपरलि उसका रेक्शन वो सब हमें मिलता रहा टीम के रूप में काम किया और अच्छी स्थिति में आज हम हैं सारे देश में हरियाना की इस नाते से एक प्रसिंशा हो रही है नकेवल करोना के जो पॉस्टिव मरीज हैं उनके लिए बिलके जो गरीब लोग हैं जिनके रोजगार समापत हो गये थे उनको फाइनेंशल हेल्प ये भी हमने प्रयाप भेजी है जो हमारे मुख्यमत्री परिवार समिध्धी उजना की बात तों मैंने बताई है बीपियल के परिवार अनॉर्गनाइज लेवर इनके भी सब मिला करके साड़े छे लाख MMPS वाई और साड़े नौ लाख अन्य ऐसे 16 लाख लोगों को 4-5 जार रपया ये पिछले दो मेनों के अंदर हम लोगों उनको बेजा है जो गरीब लोग हैं जिनके राशन कार्ड नहीं बने वोई थे ऐसे DRT डिस्ट्रेस राशन टोकन ये भी हमने 5 लाख के आसपास जारी किये हैं ताकि कोई व्यक्ति भूखा को हमने एक एक घर में परिवार में जा जा करके हमारी जो लोकल कमेटीज हैं उन्होंने एक प्रकार से एक सर्वे करके और जो नाम हमको भेजे उन सब के DRT बनाए गए उनको दिये गए इसी बीच में प्रक्यूर्मेंट का अपनयाब में एक बड़ा विश है किसान की प्र जाने साथ लाग मेट्रेक टन सर्सों यह हमने खरी दी है निर्विगन सारा काम लगभग पूर्ण हो चुका है एक दो तिन पेमेट जो कुछ पेमेट्स लेट जरूर हुई लेकिन वह भी विवस्था को ठीक करने के रिश्ची से थोड़ा से देरी हुई लेकिन एक दो दि के अंदर-अंदर सारी जितनी पेमेट लोगों की बची है किसानों की वो सब उनको पौंट जाएगी जहां तक उद्योग का विशह है इंडस्ट्री इसको भी सुचारू डंग से हमने यानि चलाया है पूर्ण किया है इसके प्रतिमंद थे वो स्वाप्त किये हैं और लग उनकी अपने कारणों से अगर कोई को कमी होगी तो उसको अपना पूरा करेंगे लेकिन हमने इतने लोगों को और काम में दिया है जहां तक एक मजदूरों की कठनाई जो आई थी उस मजदूरों के कठनाई को भी हमने बहुत ही सुववस्ते डंग से चाए खेती के थे चाए इंडस्ट्री के मजदूर थे जो लोग घर जाना चाहते थे उनको अपनी विवस्ताओं से हमने लगभग यानि साड़े तीन लाख लोगों को 96 ट्रेंज 500 बसों के ट्रिप्स ऐसे हर परांत के लिए जहां की आवश्यक्ता थी उन परांतों को भेजा और यह अप परांत कहा कि नहीं यह मजदूर जो यहां काम करते थे इनका हरियाना निर्मान में भी अपना एक योगदान है और आखर हरियाना का मजदूर हो या कहीं देश में किसी और परांत का मजदूर हो हम उसमें अंतर नहीं समझते हैं कारण क्या कि आखर हरियाना के निर्मान में यह लोग काम करते हैं, देश हमारा एक है, हम एक देश की वासी हैं, खास करके संकट के समय, हमें इस परकार से छोटे दारे स्माप्त करके संकट में एक दूसरे का सयोग साथ सायता करनी चाहिए, वो उने किया है, हमारे अपने लोग थे, इसलिए हमने किया है, हमने किसे पर किया है। तो मैने पत्र का उत्तर भी इसे उत्तपा को लेकर के दिया था, के हमारे अपने भाई हैं, बंदू हैं, इसलिए इनकी सायता करना यह हमारा फ़र्ज है, यह काम भी हमने उसें पूरा किया। शिक्षा का जहा तक Chan, परिक्षा के समंद्ध में चुके डिस्टेंसिंग के कारण से सोशल डिसेंसिंग स्कूल में विद्याथ्थी बच्चे जा नहीं सकते तो उनको ऑनलाइन शिक्षा के ये सारे प्रावन किये हैं जो परिक्षाएं रह गई थी उन परिक्षाओं को लेने के लिए भी आगे की चुजना बन गई है लेकिन बिना परिक्षा भी अगली कक्षाओं में बच्चे पढ़ाई कर पाएंगे बहुत आवश्यक जो परिक्षा होगी वही उसको बाद में देनी होगी अन्यता सब बच्चों को हमने अगली कक्षाओं के लिए भेज दिया है और शिक्षा भी कैस इसे हमारा शिक्षा का सिस्टम सुधरे हम अभी से नहीं बलके जब मारा बजट सेशन था तब से आपने देखा होगा कि हमने शिक्षा के सुधार के लिए इस बार बजट में खुब बढ़ोतरी की थी 13.8 प्रिशत ये बजट हमारा इस बार शिक्षा में लगाया था जो पि हैं कि मने योजना बनाई है जो गाओं हैं उनके अंदर जहां दो या दो से ज़्यादा प्राइमरी स्कूल है उनमें एक एक प्राइमरी स्कूल को इंगलिश मेडियम एक प्राइमरी स्कूल के रूप में विसित किया जाया और वो बैग फ्री प्राइमरी स्कूल होगा बस इसको आगे बढ़ाना ये सारे काम हम कर रहे हैं और इसके लिए प्रयाप्त हमने बजट भी हमने किये हैं विद्यार्थियों के लिए एक बड़ा काम जो हमने भी किया वो है एजूकेशन लोन पर इंट्रेस्ट की माफी जो विद्यार्थी एजूकेशन लोन लेकर के पढ़ कर रहे थे कर रहे हैं और जिनका भी मूल राशी की वापसी शुरू नहीं हुई है ऐसे सब विद्यार्थियों के एजूकेशन लोन के उपर तीन महिने का जो इंट्रेस्ट है जो लगबग पचास क्रोड रुपया बनता है ऐसे तीन महिने का इंट्रेस्ट उसकी माफी भी हम हमने बनाई है सबजियां और कुछ फसले 19 सबजियां और फसले ऐसी है जिसमें भावंतर वर्पाई युजना के माध्यम से हमने पिछले वर्ष में 610 क्रोड रुपया ये खर्च किया है उसके अंदर सबजियां भी है उसमें बाजरा भी है उसमें सर्सों भी है ऐसी जो फ पूरी की है कि 25 परसंट जो तीन महिने का फिक्स चार्जेश थे मार्च अप्रेल और मई के इसको एप्रेल मेरी जून के इसके तीन महिने के जो हमारे फिक्स चार्जेश है वो नियम बना करके उनको मैंने माफ किया है और जो 75 परसंट की बिजली जो पावर फिक्स पावर के चार्जिस हैं अगले च्छे मेने में उनको डेफर किया है जुलाई से दिसमबर तक वो उसको दे सकेंगे फसली रिण उसकी जो रहात योजना कि हमने बराई थी चार लाख दस जार किसान उसका लाब ले चुके हैं तेरा सो चौदा क्रोड रुपे का उनको ब्याज और जो पैनल्टीज थी वो उनकी माफ होई है और इस योजना को वैसे तो पिछले साल खत्म हो जानी चाहिए थे लेकिन अभी चुके कोरोना का पिरिड है इस योजना को भी हमने 30 जून तक बढ़ा दिया है ताके जो किसान रह गए होंगे वो इसका लाब ले सकें नलकूप पावरबिल माफी योजना इसमें भी 1,12,000 किसानों ने लाब उठाया है 23 क्रोड का इसमें लोगों को लाब हुआ है 4,000 नई मोटर्स ट्यूवल कनेक्शन जो बाकी थे 5 स्टार के वो लग गए है मोनो बलाक की मोटर्स के लिए किसानों को फ्री छोड़ दिया है कि वो अपनी मोटर अपने आप खरीद करके और उसमें लगा सकते है मित्रो किंदर सरकार ने अटल भूजल योजना एक योजना शुरू की और इसका मोले किसली करना चाहरा हूँ कि एक बड़ी योजना हमने भी अरियना में बनाई है और वो योजना है मेरा पानी मेरी विरासत पानी के संकट को देखते हुए हम पानी को कैसे बचाएं आने वाली पीडियों को जमीन के साथ विरासत में पानी भी देखर के जाएं तो ये एक बड़ा लक्ष सामने रख करके धान के किसानों को हमने अपील की है कि जो ज़्यादा गहराई पानी चला गया 40 मीटर से नीचे जा पानी चला गया है वहाँ के किसान 50% धान की बजाई कम करें उसके अदर कुछ छूट भी हमने दी है लेकिन इसका सयोग हमको देश यानि केंदर सरकार भी दे रही है पधान मंत्री जी ने घोशना की है अटल भूजल योजना और जिसके लिए 763 क्रोड रुपया ये हरियाना को मिलने वाला है इस 763 क्रोड रुपय के माध्यम से हम बोर वैल्स लगाएंगे ताके पानी की रीचार्जिंग हो सके हम Pond Authority के माध्यम से तालावों को ठीक करेंगे जहां जा रीचार्जिंग का काम हो सकता वो करेंगे पानी को बचाने का काम करेंगे ताके पानी हमारा भविश्य है पानी हमारा जल हमारा जीवन है इस बात को ध्यान में रखते हुए इसका भी हम उपयोग करेंगे मित्रो अगर मैं पोस्ट कोविड की बात करता हूँ क्या क्या होगा उसमें उसमें भी जैसे धर्मंत्री जी ने बहुत सी योजना हैं उनको लागू करने के लिए जो पैकेज होशत किये हैं खास करके चाहे वो किसान हैं चाहे इंडस्ट्री है और चाहे इन्वेस्टर है एक बड़ी योजना चोके देश और दुनिया में अभी जो कुछ चल रहा है उसके अंदर भारत वर्ष भी ये चाहेगा कि ज़्यादा ज़्यादा इन्वेस्टर हमारे यहां आए हरियादा के नाते हम भी चाहेंगे कि बाहर के इन्वेस्टर यहां आएं हमने पिछले दिरों के अंदर जापान के लोगों से अमेरिका के लोगों से और अब आगे कुरिया के लोगों से भी एक मेरी वेबिनार बहिबियनाथ के मात्यमसे बाच्ची थोने वाली है कि उन से उनको बता करके और हमारे आज ज़्य क्या कैसो इदाई हैं हम उनको दे सकते हैं वो सारी सुविधाौं के मात्यमसें उनको आकशत किया जाए खास तरपर उनकी वैक्षा होती है कि जमीन हमको यह यहाँ पर मिले आसान किस्तों पर मिले यह आसान खीमत पर मिले हमने उसके लिए लीजिंग का जो पैटर्न है जमीन देने का वो भी दीरकाल के लिए लीजिंग पैटर्न इसको भी शुरू किया है ताकि उनको खरीदिने ना पड़े और लीज पर ले सकें प इस ओफ डूइंग बिजनस भी है आकर हमारे हाँ हम तीसरे रहंक पर देशवर में हैं नॉर्थ इंडिया में तुम फस्था पहले स्थान पर हैं और दिल्ली के नजदीक होने के नाते से एक जो विसिडिटी है और एक NCR के अंदर होने के नाते से लोगों की एक चाहत भी है क हम इसके लिए अपने नौजवानों को उनको स्किलिंग भी कराएंगे स्किल डॉयल्मेट के मादियम से योके विक्ति योके वरकर ये इंडस्ट्री को मिले इसके लिए भी हम अपना सारा सिस्टम हमने बनाया है उसके नदर हमको लाब मिलेगा कलस्टर अपरोच यह हमने शुरू की है ताकि कलस्टर अपरोच में एक एक जिले में किस परकार की कलस्टरिंग हो द्योग की कहीं agro foods की इंडस्ट्री है कहीं pharmaceutical की है कहीं wisतर द्योग यह शुरू हो कहीं steel का उद्योग शुरू हो ऐसे अलग-लग परकार के कलस्टर्व की अ करशित होंगे हरियाना है और जाए देश है क्योंकि हरियाना का अपना एक योगदान देश के अंदर बड़ा महत्पून है प्रधान मंत्री जी ने हमारा जो सुन जनती का कारकम था उसमें आकर के कहा कि हरियाना के ने विकम तक ग्रोफ ग्रोफ इंजन अव दे कंट्री यान हमारे प्रति इतना एक विश्वास है देश के प्रधान मंत्री को हरियाना देश का ग्रोफ इंजन बन सकता है और ग्रोफ इंजन के रूम में आगे बड़ भी रहे हैं क्योंकि अगर मैं प्रतिव्यक्ति आया की बात करता हूँ तो हमारी बड़े जो प्रदेश हैं प्रति किसान को है किसी करमचारी को किसी वर को कोई कठराइ नहीं है बहुत स्मूली सारा सिस्टम वारा चल रहा है और अगे चिल करके हम जो मेंटू मेंटू मेंट अपरोच हर व्यक्ति से संपर्ख यानि आयू जीरो से लेके और भगवान को प्यारे हुने तक हर व्यक्ति की सम्हाल करने का हमारा मेकैनीजम यह हम खड़ा करने जारे हैं ताके किसी भी व्यक्ति हो विध्यारती हो व्यफसाई हो रोजगारबड़ा हो, ions किसान हो, दुकानदार हो, महिला हो, बुझूर्ग हो, हर प्रकार के रोगी हो, Sports person हो भाजी हो एक्सरेजमन हो हर परकार के वेक्ती का हम उसकी चिंता करेंगे और उसका उप्योग क्या होगा वो प्रदेश के देश के हित में क्या कर सकता है इसके लीफे हम काम करेंगे ताके हर वेक्ती को ये लगे कि मुझे भी अपने देश प्रदेश के लिए कुछ योगदान करने का आउसर मिल रहा है उसमें निश्च दुरुप से पत्रकार, फोटोग्राफर, कलाकार, धीतकार, संजितकार ये भी होंगे इन सब बातों को हम ध्यान रखते हुए अपने इस प्रदेश को आतमने धर प्रदेश बनाएंगे ताके आतमने भर भारत बनने में हमारे प्रदेश का पूर्ण योगदान हो सके